पूर्व कांग्रेस नेता और असम के मौजूदा मुख्यमंत्री Himanta Biswa Sharma को कांग्रेस के एक नेता ने वायरल वीडियो पर नकलची बंदर कह दिया है। भारतीय जनता पार्टी के नेता व मुख्यमंत्री हिमंता का एक वीडियो वायरल है, जिसमें वो एक चिट से कुछ पैसेज नकल करके एक नोट कॉपी में पेस्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं। अब असम के मुख्यमंत्री द्वारा पैसेज नकल करके लिखने पर तमाम सोशल मीडिया यूजर्स उनके ज्ञान पर सवाल उठाते हुए उन्हें ट्रोल कर रहे हैं। हालाँकि इन ट्रोलर्स को Himanta Biswa Sharma ने जवाब भी दिया है। विनीता जैन ने मुख्यमंत्री शर्मा के इस वायरल वीडियो को शेयर करते हुए कहा है, बीजेपी बराबर teleprompter PM to copy paste CM, मतलब खुद का कोई विचार नहीं है इनके पास लिखने को, बेचारे को लिखना नहीं आता, कॉपी सीएम। कांग्रेस नेता Alka Lamba ने कहा, भाजपा का नकलची बंदर।
गोदी पत्रकारिता के जमाने में निष्पक्ष रिपोर्टिंग किसी चुनौती से कम नहीं। हमारी हौसला अफजाई के लिए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
आपको बता दें, असम के मुख्यमंत्री बिस्व शर्मा राज्य के एक निजी स्कूल में निरीक्षण करने गए थे। वहां उन्होंने विजिटर्स बुक में जो कुछ भी लिखा उसे एक चिट की मदद से नकल करके लिखा। विवाद यहीं से शुरू हुआ है। रोशन राय की टिप्पणी पर Himanta Biswa Sharma ने अपने ट्विटर हैंडल से रिप्लाई भी किया है। रोशन ने लिखा था, पेश हैं असम के मुख्यमंत्री जो विजिटर्स बुक में एक पैराग्राफ भी बिना देखे नहीं लिख सकते। रोशन राय को जवाब देते हुए हिमंता ने कहा है, मैं एक असमिया माध्यम के विद्यालय गया हूँ और मैं हिंदी अंग्रेजी सीखने की पुरजोर कोशिश कर रहा हूँ अपने तरीके से। मैं मानता हूँ कि मैं अंग्रेजी और हिंदी बहुत अच्छे से नहीं जानता हूँ और मुझे ये स्वीकार करने में कोई झिझक भी नहीं है। असम मुख्यमंत्री के इस जवाब पर रोशन राय ने पलटवार भी किया है। रोशन कहते हैं, असमिया एक बहुत खूबसूरत भाषा है, अगर आप विजिटर बुक में असमिया भाषा में ही लिखते तो और भी अच्छी बात होती। आपको कोई बाध्यता नहीं थी कि आप अंग्रेजी या हिंदी में ही लिखें, लेकिन कुछ भी इस तरह से नकल करके छापना आपके कद के नेता को शोभा नहीं देता। नेता के नौ कार्यों से लोग प्रेरित होते हैं, नकल से नहीं। आगे रोशन ने Himanta Biswa Sharma का वो वीडियो के स्क्रीनशॉट भी शेयर किए हैं जिनमें शर्मा फर्राटेदार अंग्रेजी बोलते हुए सुनाई दे रहे हैं।
The problem with the Congress party. They are out of the power. They are now government in just in three states. And the party president or UPA chairman will come to.